हेलो नमस्कार साथियों, मैं हरबीर सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 ऑफिशियल में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहां पर आपको सारी चीज़ें जेन्युइन मिलेंगी। और अगर आप खास तौर पे डीएसएसबी, केवीएस या किसी भी टीचिंग पोस्ट की तैयारी कर रहे हैं तो ये चैनल आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो अभी आपने डीएसएसबी धमाका बिल्कुल देख लिया होगा, जिसने सभी बच्चों की आंखें खोल के रख दी हैं। वो कैंडिडेट्स जो डिजर्विंग थे उनको पीछे धकेल दिया गया है और जिनके मार्क्स कम थे उनको आगे ले जाया गया है। तो ये चीजें सामने निकल कर आ रही हैं। हालांकि मैंने पूरी सच्चाई जानने की कोशिश की, कुछ कैंडिडेट से बात भी हुई, कुछ का मैंने रिजल्ट भी चेक किया, तो जिस हिसाब से वो बता रहे हैं उस हिसाब से उनके साथ बहुत गलत हुआ है। और इसके बाद मैंने ऑनलाइन वोटिंग भी कराई थी, तो उस वोटिंग में जो रिजल्ट आया निकल के, तो वो अभी आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो अभी आप देख रहे हैं, मैंने क्वेश्चन डाला था कि क्या आप डीएसएसबी एमसीडी पीआरटी के नॉर्मलाइजेशन से खुश हैं। ये क्वेश्चन था। जैसा कि आप जानते हैं कि ये चैनल नहीं एक फैमिली है, और अगर आपके साथ कुछ गलत है तो वो हमारे साथ गलत है। तो मैंने जो क्वेश्चन डाला था वो क्वेश्चन था कि क्या आप डीएसएसबी एमसीडी पीआरटी के नॉर्मलाइजेशन से खुश हैं। तो इसमें आठ सौ पैंसठ लोगों ने जब मैंने देखा तो उस टाइम तक वोट करे थे, तो उनमें से 78% कैंडिडेट्स ऐसा बोल रहे हैं कि वो खुश नहीं है। ओनली 14% कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो बोल रहे हैं कि वो खुश हैं, और 50-50 में 8%। और मैं आपको बता देता हूं, मैंने खुद को भी 50-50% में इसमें रखा था, तो 50-50% जो बोल रहे हैं वो 8% लोग हैं, और 78% कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो इससे खुश नहीं हैं, और 14% कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो बोल रहे हैं वो खुश हैं। तो इससे पता चलता है कि डीएसएसबी के जो ये नॉर्मलाइजेशन किया डीएसएसबी ने, उससे 70% कैंडिडेट्स खुश नहीं है। इसका मतलब है कि कुछ ना कुछ गलत जरूर हुआ है बच्चों के साथ, और अगर बच्चों के साथ कुछ गलत हुआ है जो हमारी फैमिली से जुड़े हुए हैं, तो हमारी फैमिली में कुछ गलत है तो हमारे साथ गलत है। और साथियों, आप टेंशन ना लें, हम आपके साथ हैं, आप भी हमारे साथ जुड़े और हम आपके साथ हैं। तो इसके रिगार्डिंग एक मीटिंग होने वाली है कल, धरना प्रदर्शन होने वाला है, आप ज्यादा से ज्यादा संख्या में वहां पे पहुंचे अगर आपके साथ जेन्युइनली कुछ गलत हुआ है। ये नहीं कि ऐसे ही आप झूठ बोल रहे हैं तो वो गलत है, बिल्कुल मैं उसका साथ नहीं दूंगा। अगर आपके साथ रियल में गलत हुआ है, एक ही शिफ्ट में कैंडिडेट्स के मार्क्स कम हुए हैं, ज्यादा हुए हैं, तो आप जरूर वहां पे पहुंचे। और रही बात कट ऑफ की, जनरल 117-18 पे जो है उनका सिलेक्शन नहीं होगा, आप भूल जाएं बिल्कुल। कट ऑफ कम से कम 125 के लगभग जा सकती है, 122, 124, 125 कट ऑफ जा सकती है। तो इसके रिगार्डिंग कल एक धरना प्रदर्शन होने वाला है, कहां होने वाला है अभी आप देख सकते हैं।
तो आपको कहाँ पे जाना है? बारह Khamba road metro station gate number पाँच, नौ बजे। मतलब कल नौ बजे आपको पहुंचना है, चार फरवरी 2019 सुबह नौ बजे। दोबारा सुन लीजिए, बारह Khamba road metro station gate number पाँच, नौ बजे। इसके बाद आपको क्या क्या चीजें लेके जानी है वो भी अभी आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो आपको रोल नंबर की कॉपी, आंसर की के टाइम आपके मार्क्स कितने बने थे पार्ट वाइज वो आपको लिख के ले जाने हैं। नॉर्मलाइजेशन के बाद आपके जो रिजल्ट आया है उसका स्क्रीनशॉट आपको लेके आना है और कितने मार्क्स आपके कम या ज़्यादा हुए वो आपको अपने साथ में लेके जाने हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ग्रुप का लिंक है, आप वहां से ज्वाइन हो सकते हैं।